दोस्तों फ्रांस की dessault aviation ये Rafale लड़ाकू विमान बनाती है और ये कंपनी अब भारत में अपना प्लांट सेटअप करने जा रही है। भारत में भी इन्होंने उत्तर प्रदेश को चुना है। जी हाँ गाइस, Rafale अब भारत में बनेगा, भारत के उत्तर प्रदेश में बनेगा। तो आइए जानते हैं कि इन्होंने उत्तर प्रदेश को क्यों चुना, उत्तर प्रदेश के किस जिले में इस वाले प्लांट को सेटअप किया जाएगा। अब जो भारत में Rafale मिलेगा वो मेड इन इंडिया Rafale मिलेगा। Rafale का फैक्ट्री यूपी में खुलने से कितने लोगों को फायदा होगा, आइए जानते हैं पूरा अपडेट क्या है। Rafale का ठिकाना बनेगा भारत, यूपी में प्लांट लगाने जा रहा है dessault aviation, फ्रांस ने मंजूरी दे दी है। दोस्तों फ्रांसीसी विमानन कंपनी dessault aviation भारत के mirage दो हज़ार और Rafale लड़ाकू विमानों के रखरखाव, मरम्मत और ओवरहाल एम आर ओ सुविधा के लिए जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पास भूमि अधिग्रहण का काम स्टार्ट कर दी है। भारत का जो सबसे बड़ा हवाई अड्डा बनाया जा रहा है उसको जेवर में बनाया जा रहा है, जिसको कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोलते हैं। और इसी के बगल में ये फ्रांसीसी कंपनी लैंड का एक्विजिशन करेगी और यहाँ पर अपना प्लांट को सेटअप करेगी। इसका सबसे बड़ा फायदा हमारे डिफेंस सेक्टर को होने वाला है। इससे देश में Rafale लड़ाकू विमानों के नवीनतम संस्करणों के स्थानीय निर्माण के लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार होगा, ताकि भारतीय वायुसेना की लंबे समय से लंबित लगभग hundred twin engine multi role लड़ाकू विमानों की आवश्यकता को पूरा किया जा सकेगा। इसके लिए फ्रांसीसी सरकार ने मंजूरी दे दी है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग फ्रांस में जारी राजनीतिक उथल पुथल के बावजूद इमैनुअल मैक्रोन सरकार और दसॉल्ट ने भारतीय वायुसेना की मांग को पूरा करने के लिए स्थानीय रूप से सोर्स किए गए घटकों के साथ मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने का ऐलान कर दिया है। इसके लिए dessault aviation ने भारत में Rafale लड़ाकू विमानों का निर्माण करने के लिए लिखित रूप से पेशकश की है। ये सब तब हो रहा है जब इंजन निर्माता सफरान एस ए हैदराबाद में Rafale लड़ाकू इंजनों के मेंटेनेंस के लिए एक एम आर ओ सुविधा स्थापित कर रहा है। यह स्थान कंपनी की नागरिक विमानों के लिए L E A P engine facility के बगल में है, जो कि दो हज़ार पच्चीस तक तैयार हो जाएगा। लोगों ने कहा कि सफरान ने यह संदेश दिया है कि यदि भारतीय वायुसेना के लिए Rafale का ऑर्डर है तो वो भारत में एम अट्ठासी इंजन का निर्माण करने के लिए तैयार हैं। यह देखते हुए एच ए एल का L C A mark two J E four hundred fourteen engine के साथ अगले दशक के मध्य से पहले तैयार नहीं होगा। ऐसे में Rafale लड़ाकू विमान न केवल भारत की आवश्यकता को पूरा करेगा, बल्कि भारत को तीसरे देशों को भी उन्हीं लड़ाकू विमानों का निर्यात करने की अनुमति देगा। यानी कि भारत इन लड़ाकू विमानों को दूसरे कंट्री को भी बेच पाएगा। दसॉल्ट ने Rafale लड़ाकू विमानों के निर्माण के लिए भारत में कंपनियों के टाइटेनियम पार्ट्स की सर्विसिंग को शुरू कर दी है और आपूर्ति श्रृंखला सूची में और अधिक स्थानीय विक्रेताओं को जोड़ने की योजना बना रहा है। भारत में Rafale लड़ाकू विमानों का निर्माण दोनों करीबी सहयोगियों के लिए फायदेमंद है, क्योंकि दसॉल्ट के पास पहले से ही क्रोएशिया, ग्रीस, सर्बिया, मिस्र, कतर, यू ए ई और इंडोनेशिया से लगभग तीन सौ लड़ाकू विमानों का ऑर्डर है। फ्रांस में जो दसॉल्ट कंपनी है वो अपने देशों में इतने सारे लड़ाकू विमान को नहीं बना पाएंगे, इसलिए वो भारत में अपना प्लान सेटअप कर रहे हैं ताकि उनके पास जो अलग अलग कंट्रियों का ऑर्डर है तीन सौ लड़ाकू विमानों का, उनको वो लोग भारत में बना करके पूरा कर सके। यानी कि फ्रांस का जो Rafale लड़ाकू विमान है वो भारत में बनेगा, इससे भारत का भी जरूरत पूरा होगा और इसके बाद वो लोग दूसरे कंट्री को भी एक्सपोर्ट करेंगे। यानी कि मेड इन इंडिया के तहत Rafale का निर्माण किया जाएगा और मेड इन इंडिया Rafale का एक्सपोर्ट भी होगा।
यह कंपनी लड़ाकू विमानों की आपूर्ति के लिए सऊदी अरब के साथ बातचीत कर रही है और फ्रांसीसी वायुसेना ने उससे बयालीस और Rafale मांगे हैं। मतलब ये फ्रांस की कंपनी है और ये फ्रांस के जरूरत को भी पूरा नहीं कर पा रही है। फ्रांस की वायुसेना ने खुद उनसे बयालीस Rafale मांगा है, लेकिन ये लोग फ्रांस में Rafale का निर्माण नहीं कर पा रहे हैं। तो यही कारण है कि फ्रांस की Rafale बनाने वाली कंपनी दसॉल्ट भारत में अपना प्लांट सेटअप कर रही है और भारत से ही वो फ्रांस के भी जरूरत को पूरा करेगी, भारत के भी जरूरत को पूरा करेगी और और भी उनके पास जो भी ऑर्डर है उनको भी वो पूरा करेगी। इससे भारत के लोगों को काफी ज्यादा फायदा होगा, यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा। यह कंपनी बहुत सारा अपना पैसा भारत में इन्वेस्ट करेगी। जिन किसानों से जमीन लेगी उन किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। देखा जाए तो ओवरऑल इसका फायदा पूरे भारत को होगा। बाकी आप फ्रांस की इस कंपनी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? अगर ये भारत में आती है तो इससे हमारे वायुसेना को फायदा होगा। यूपी में जहाँ पर ये बन रहा है क्या वहाँ के लोगों को इससे फायदा होगा? क्या सोचते हैं गाइस आप इस चीज के बारे में कमेंट जरूर करें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल से जो जुड़े। Now thanks for watching. मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।